नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel education Tak में। तो दोस्तों, inter spot admission 2020, जी हाँ फ्रेंड, जिन छात्रों का अभी तक नामांकन नहीं हो पाया है, किसी भी मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया है, यानी कि तीन मेरिट लिस्ट भी यहाँ पर इंटर में नामांकन को लेकर जारी कर दिया गया है bihar board की तरफ से, तो तीनों में मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया है तो आपका अब एडमिशन कैसे होगा, और साथ ही साथ जो भी छात्र छूट गए थे, आपका जो ऑनलाइन आवेदन नहीं किए थे, उनका कैसे एडमिशन होगा, इस वीडियो में हम आपको बताने वाला हूँ। आपका स्पॉट एडमिशन कैसे होगा, आवेदन कब से शुरू होगा, इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इस वीडियो में पूरी की पूरी आपको जानकारी मिल जाएगा। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। और दोस्तों, इसी प्रकार का लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दे, उसके बगल के बेल घंटी को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा।
तो फ्रेंड, जिनका अभी तक नामांकन नहीं हो पाया है इंटर में, जो ऑनलाइन आवेदन किए थे उनका किसी भी मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया है, तो उनका एडमिशन है जो कि 15 से शुरू होगा नामांकन की प्रक्रिया। और ये आपको इंटर में स्पॉट एडमिशन के लिए ऑनलाइन आवेदन जो होगा वो कल से आपको आवेदन करना होगा। यानी कि जिनका यहाँ पर अभी तक नामांकन नहीं हो पाया है उनका स्पॉट एडमिशन के थ्रू आवेदन होगा जो कि कल से शुरू हो जाएगा। कल से इसके लिए आवेदन करेंगे तभी आपका स्पॉट एडमिशन के थ्रू आप मनपसंद कॉलेज में एडमिशन ले पाएंगे। तो चलिए हम पूरा वीडियो में डिटेल में हम बता देते हैं कि कैसे आपको आवेदन करना है। तो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने राज्य के प्लस टू स्कूलों और कॉलेजों में इंटर में स्पॉट एडमिशन की प्रक्रिया है जो कि घोषित कर दी है। तीन मेधा सूचियों के आधार पर नामांकन की प्रक्रिया पूरी कर, पूरी करने के बाद बोर्ड प्रशासन ने स्पॉट नामांकन का शेड्यूल जारी किया है। स्पॉट नामांकन में वो भी विद्यार्थी शामिल हो सकते हैं जिनका तृतीय मेधा सूची में नहीं हुआ है। साथ ही उन विद्यार्थियों को भी मौका मिलेगा जिन्होंने पहले ofss सिस्टम के माध्यम से आवेदन नहीं किया था। यानी कि ये बड़ी खबर है कि जो भी छात्र जो आवेदन जो इंटर में एडमिशन को लेकर ofss पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन होता है वो रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाए पाए हैं, उनको भी फिर से एक मौका दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पर देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन की अनुमति दी गई है जिनका चयन होने के बाद भी उन्होंने नामांकन नहीं लिया है जी, यानी कि जिनका चयन हो गया है किसी भी मेरिट लिस्ट में और वो अपना नामांकन नहीं ले पाए हैं, उनको भी ये मौका दिया गया है। तो बोर्ड प्रशासन ने सभी आवेदकों को 11 से 13 सितंबर तक स्पॉट नामांकन प्रक्रिया के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराने का निर्देश दिया है। यानी कि जिनका भी यहाँ पर मेरिट लिस्ट में नाम आया था वो एडमिशन नहीं ले पाए थे किसी भी कारणवश से, या किसी भी छात्र हैं जो कि ऑनलाइन आवेदन ही नहीं किए थे इंटर एडमिशन को लेकर, और जिनका अभी तक ती, तीन मेधा सूची जो जारी किया गया थर्ड मेरिट लिस्ट, उनमें किसी भी में नाम नहीं आया है, उनका यहाँ पर 11 से 13 सितंबर तक आप स्पॉट नामांकन जो कि प्रक्रिया होगा उसके लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराने का निर्देश है जो कि दिया गया है। इसमें विद्यार्थियों को पोर्टल में चयनित संस्थानों की सीटों को देखने के बाद आवेदन करना है। यानी कि जब आप पोर्टल पर जाएंगे, इसका ऑफिशियल वेबसाइट है O F
पर, तो वहाँ पर आप पोर्टल पर अपना जो कि कॉलेज है वहाँ पर आप सीट देख लेंगे, आपको वहाँ पर सीट जो बचा हुआ है वहाँ पर आपको दिखाएगा, वहाँ पर देख लीजिएगा कि कौन से कॉलेज में कितना सीट बचा हुआ है। इसके बाद चयनित संस्थानों में नामांकन के लिए फॉर्म की हस्ताक्षरित कॉपी उन संस्थानों में 11 से 13 सितंबर तक जमा कराना है। इसके बाद 14 सितंबर को स्पॉट एडमिशन की सूची प्रकाशित की जाएगी, यानी कि जब इसके लिए आवेदन कर देंगे तो आपको चौदह ग्यारह से 13 सितंबर तक जमा कर देंगे, यानी कि आवेदन कर देंगे तो इसके बाद 14 सितंबर को स्पॉट एडमिशन की सूची है जो कि प्रकाशित किया जाएगा bihar board की तरफ से। और नामांकन सूची में शामिल विद्यार्थियों की 15 से 18 सितंबर के बीच संबंधित संस्थानों में जाकर नामांकन का मौका मिलेगा, यानी कि आवेदन कर देंगे तो आपको 14 को स्पॉट नामांकन का सूची है जो कि प्रकाशित कर दिया जाएगा और उसमें आपको जिन जिन छात्रों का नाम आएगा, जो भी छात्र जो आवेदन करेंगे, जो कॉलेज में एडमि अभी सीट खाली बचा हुआ है वो कॉलेज में जाकर 15 से 18 सितंबर के बीच में संबंधित संस्थानों में जाकर आवेदन जो नामांकन का वो नामांकन का मौका मिलेगा, वो नामांकन करवा पाएंगे। अब फ्रेंड बात करते हैं कि जो भी छात्र फॉर्म नहीं भरे थे, छूट गए थे किसी भी कारणवश से, उनको एक मौका फिर से दिया गया है, तो उनको भी ये क्या करना होगा कि बोर्ड ने स्पष्ट किया है कि वे छात्र जो अब तक ofss पोर्टल से नामांकन के लिए ऑनलाइन आवेदन नहीं कर सके हैं, वे पोर्टल पर 11 से 13 सितंबर तक रजिस्ट्रेशन कराएंगे। यानी कि ofss पोर्टल पर जाकर आपको 11 से 13 सितंबर के बीच में आपको आवेदन करना है। उसके बाद आपको दस तीन सौ रुपये पेमेंट शुल्क आपको यहाँ पर लगेगा, दस्तावेज से लेकर तीन सौ रुपये शुल्क जमा करना होगा। ऐसा नहीं करने पर आवेदन रिजेक्ट हो जाएगा। यानी कि जो भी छात्र आवेदन फॉर्म नहीं भर पाए थे उनको मौका दिया है ग्यारह से तेरह सितंबर तक जाकर इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसका मैं वीडियो अलग से बना दिया हूँ कि कैसे आपको inter me admission को लेकर आवेदन जो कि ऑनलाइन स्टेप बाय स्टेप करना है, खुद से अपने मोबाइल से कर सकते हैं। तो आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर आप वीडियो को देख लीजिएगा, नहीं तो चैनल पर जाकर उस वीडियो को मेरा देख लीजिएगा। तो उस वीडियो को देखकर आप ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है उस वीडियो में पूरी की पूरी आपको जानकारी दिया है, पेमेंट भी कैसे करना है उसको वीडियो में बताया हुआ है। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा सभी छात्रों के पास, जो भी छात्र छूट गए थे उनके पास ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर कर दीजिएगा। और दोस्तों इसी प्रकार का लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखना चाहते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा।